एक किसान था, वह एक बड़े से खेत में खेती किया करता था, उस खेत के बीचों बीच पत्थर का एक हिस्सा जमीन से उपर निकला हुआ था, जिससे ठोकर खाकर वह कई बार गिर चुका था, और ना जाने कितनी ही बार उससे टकरा कर खेती के ओजार भी तूट चुके थे, रोजाना की तरह आज भी वह सुबह सुबह खेती करने पहुचा, पर जो सालों से होता आ रहा था, एक वही हुआ, एक बार फिर किसान का हल पत्थर से टकरा कर तूट गया, किसान बिलकुल क्रोधित हो उठा, और उसने मन ही मन सोचा कि आज जो भी हो जाए, वह इस के इस हिस्से ने मेरा बहुत नुकसान किया है, और आज हम सभी को मिलकर इसे जड़ से निकालना है, और खेत के बाहर फैंक देना है, और ऐसा कहते ही वह फावडे से पत्थर के किनारवार करने लगा, पर ये क्या, अभी उसने एक दो बार ही मारा था, कि पूरा का पूरा जमीन से बाहर निकल आया, साथ खड़े लोग भी अचरज में पढ़ गए, और उन्ही में से एक ने हसते हुए पूछा, क्यों भाई, तुम तो कहते थे कि तुमारे खेत के बीच में एक बड़ी सी चट्टान दबी हुई है, पर ये तो एक मामूली सा पत्थर निकला, किस जान भी आश्चर्य में पढ़ गया, सालों से जिसे वह एक भारी भरकम चट्टान समझ रहा था, दरसल वह बस एक छोटा सा पत्थर था, उसे पचतावा हुआ कि काश उसने पहले ही इसे निकालने का प्रयास किया होता, तो ना उसे इतना नुक्सान उठाना पड़ता, औ और ना ही दोस्तों के सामने उसका मजाक बनता, कहानी पसंद आई हो तो कृपिया मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें